नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज नौवें रोजगार मेले के तहत इक्यावन हजार युवाओं को ज्वाइनिंग लेटर दिया। ये युवा पिछले कुछ दिनों में केंद्र सरकार के अलग-अलग विभागों में भर्ती हुए हैं। इस मौके पर पीएम ने कहा कि पिछले नौ साल में इनोवेटिव तरीके से बड़े बदलाव हुए हैं। तकनीक का इस्तेमाल बढ़ने से भ्रष्टाचार घटा है और सुविधाएं बढ़ी है। ये रोजगार मेला देश भर में छियालीस स्थानों पर आयोजित किया गया। पीएम मोदी दिल्ली के नेशनल मीडिया सेंटर में आयोजित इस कार्यक्रम में शामिल हुए। यहां से उन्होंने पैंतालीस जगहों पर मौजूद युवाओं को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जॉइनिंग लेटर सौंपा। इससे पहले आठवां रोजगार मेला अट्ठाईस अगस्त को आयोजित किया गया था, जिसमें पीएम ने इक्यावन हजार एक सौ छह युवाओं को जॉइनिंग लेटर सौंपे थे। यह रोजगार मेला भी देश भर में पैंतालीस जगहों पर आयोजित किया गया था। पीएम मोदी ने जॉइनिंग लेटर मिलने पर सबको बधाई दी और कहा कि भारत बहुत जल्द टॉप थ्री अर्थव्यवस्था में शामिल होगा। पीएम मोदी ने कहा, देश के हर युवा का सपना है कि वो देश का प्रहरी बने। आप देश की सेवा के साथ-साथ यहाँ के नागरिकों की रक्षा भी करेंगे, इसलिए आप सभी आजादी के अमृत काल के अमृत रक्षक हैं।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।